ये इस चैप्टर की वीडियो का हमारा सेकंड पार्ट है। इससे पहला जो वीडियो है वो मैंने प्लेलिस्ट में ही डाल दिया है और वो गलती से मेरे से स्टॉप हो गया था, इसलिए इसका आधा पार्ट आप उस वीडियो में देख सकते हैं। तो देखिए, इसमें हमने इससे पहले पढ़ा था कि कर क्या होता है। देखिए, कर ऐसी चीज़ होती है जैसे कि मान लीजिए आपकी आपका सपोज़ करिए पेन है, वो दस रुपये का है, उसकी कीमत दस रुपये है। अगर उस पर आप कर लगा दें तो हो सकता है उसकी कीमत बारह रुपये हो जाए, चौदह रुपये हो जाए। तो कर लगाने से किसी भी चीज़ की कीमत जो है वो बढ़ जाती है। तो ब्रिटिश सरकार जो थी वो नमक पर कर लगाया करती थी, टैक्स लगाया करती थी। इससे क्या होता था, नमक की कीमत काफ़ी बढ़ जाती थी। और नमक जो है वो हर किसी की ज़रूरत है, चाहे वो गरीब इंसान हो चाहे अमीर हो, और सबको कर देना पड़ता था। गरीबों के पास तो वैसे ही खाने के पैसे नहीं हुआ करते थे और उनको ये भारी भरकम कर भी अदा करना पड़ता था। इसके खिलाफ गांधी जी ने जो है आंदोलन किया था और वो पैदल चल करके जो है नमक बनाने के लिए निकले थे डांडी की तरफ। तो और ये क्वेश्चन उठता है इस चैप्टर में कि वो पैदल क्यों निकले थे। तो देखिए, पैदल जाने में वक्त लगता है। अगर कोई इस काम में वक्त लगता है तो क्या होता है, वो बात फैलती है, बहुत लोगों को पता लगती है। फिर क्या होगा, डांडी मार्च हो रही है, ये सबको पता लगेगा और ये चीज़ रेडियो में बताई जाएगी, अखबार, दुनिया भर के अखबारों में छपेगी, तो फिर दुनिया के पूरे लोगों को पता लगेगा कि किस तरीके से जो है ब्रिटिश सरकार हमारे देश के लोगों पर अत्याचार करती है। इसलिए गांधी जी ने पैदल चल करके जाने का फैसला लिया था। गांधी जी बड़े ही अक्लमंद हैं, है ना? धनी की आंखें चमक चमक उठी, मतलब गांधी जी की ये पारी पूरी योजना समझ कर जो है आ, उसको लगा धनी को कि गांधी जी तो बहुत होशियार हैं। बिंदा ने हंसकर कहा, हाँ वह तो है ही। दोपहर को जब आश्रम में थोड़ी शांति छाई, धनी अपने पिता को ढूंढने निकला। वह एक पेड़ के नीचे चरखा काट रहे थे। पिताजी, क्या आप अम्मा दांडी यात्रा पर जा रहे हैं? धनी ने सीधे काम की बात पूछी। मैं जा रहा हूँ, तुम और अम्मा यहीं रहोगे। तो धनी के पिता जो हैं वो दांडी यात्रा पर जा रहे थे, मगर धनी की अम्मा और धनी वहीं पर रुकने वाले थे। तो धनी बोलता है, मैं भी आपके साथ चल रहा हूँ। धनी के पिताजी बोलते हैं, बेकार की बात मत करो धनी, तुम इतना लंबा नहीं चल पाओगे, आश्रम के नौजवान ही जा रहे हैं। तो धनी के पिताजी ने कहा कि तुम इतनी दूर तक यात्रा नहीं कर पाओगे, इसलिए जो नौजवान लोग हैं वही जा रहे हैं। धनी ने हट पकड़ ली, मैं नौ साल का हूँ और आपसे तेज दौड़ सकता हूँ। धनी के पिता ने चरखा रोककर बड़े धीरज से समझाया, सिर्फ वे लोग जाएंगे जिन्हें महात्मा जी ने खुद चुना है। तो फिर उन्होंने समझाया धनी के पिता ने धनी को कि सिर्फ वही लोग जा रहे हैं जिन्हें महात्मा गांधी ने चुना है। फिर धनी बोलता है, ठीक है, मैं उन्हीं से बात करूंगा, वह ज़रूर हाँ कहेंगे। धनी खड़े धनी खड़े होकर बोला और वहाँ से चल दिया। गांधी जी बड़े व्यस्त रहते थे, उन्हें अकेले पकड़ पाना आसान नहीं था, पर धनी को वह समय मालूम था जब उन्हें बात सुनने का समय होगा। रोज सुबह वह आश्रम में पैदल घूमते थे।
तो वैसे तो बड़े व्यस्त रहते थे तो उनसे बात कर पाना बड़ा ही मुश्किल हो पाता था। मगर धनी को पता था कि सुबह के समय वो डेली क्या करते हैं, आश्रम में पैदल घूमते हैं। अगले दिन जैसे ही सूरज निकला, धनी बिस्तर छोड़कर गांधी जी को ढूँढने निकला। वे गौशाला में गायों को देख रहे थे। फिर वह सब्ज़ी के बगीचे में मटर और बंद गोभी देखते हुए बिंदा से बात करने लगे। धनी और बिन्नी लगातार उनके पीछे पीछे चल रहे थे। तो बिन जो है, धनी और बिन्नी लगातार पीछे पीछे चल रहे थे गांधी जी के कि वो उनसे बात कर सकें। अंत में गांधी जी अपनी झोपड़ी की ओर चले। बरामदे में चरखे के पास बैठकर उन्होंने धनी को पुकारा, यहाँ आओ बेटा। धनी दौड़कर उनके पास पहुँचा। बिन्नी भी साथ में कूदती हुई आई। तुम्हारा क्या नाम है बेटा? धनी बापू। और यह तुम्हारी बकरी है। जी हाँ यह मेरी दोस्त बिन्नी है, जिसका दूध आप रोज सुबह पीते हैं। धनी गर्व से मुस्कुराया, मैं इसकी देखभाल करता हूँ। बहुत अच्छा, गांधी जी ने उसका हाथ हिलाकर कहा, अब यह बताओ धनी कि तुम और बिन्नी सुबह से मेरे पीछे क्यों घूम रहे हो? मैं आपसे कुछ पूछना चाहता था। धनी थोड़ा घबराया, क्या मैं आपके साथ डांडी चल सकता हूँ? हिम्मत करके उसने कह ही डाला। गांधी जी मुस्कुराए तुम अभी छोटे हो बेटा, दांडी तो बहुत दूर है, सिर्फ़ तुम्हारे पिता जैसे नौजवान ही मेरे साथ चल पाएँगे। पर आप तो नौजवान नहीं हैं, धनी बोला, आप नहीं थक जाएँगे। मैं बहुत अच्छे से चलता हूँ, गांधी जी ने इस बात का जवाब दिया, मैं भी बहुत अच्छे से चलता हूँ, धनी भी अड़ गया। हाँ ठीक बात है, कुछ सोचकर गांधी जी बोले, मगर एक समस्या है, अगर तुम मेरे साथ जाओगे तो बिन्नी को कौन देखेगा? इतना चलने के बाद मैं तो कमज़ोर हो जाऊँगा, इसलिए जब मैं वापस आऊँगा तो मुझे खूब सारा दूध पीना पड़ेगा, जिससे कि मेरी ताकत लौट आए। फिर बिन्नी हम्म करके सोचता है, ये बात तो ठीक है, तभी बिन्नी तभी खाती है जब मैं उसे खिलाता हूँ। धनी ने प्यार से बिन्नी का सिर सहलाया और सिर्फ़ मैं जानता हूँ कि इसे क्या पसंद है। बिल्कुल सही। तो क्या तुम आश्रम में रहकर मेरे लिए बिन्नी की देखभाल करोगे? गांधी जी ने प्यार से बोला। जी हाँ करूँगा। धनी बोला, बिन्नी और मैं आपका इंतज़ार करेंगे। तो फिर गांधी जी की इतनी होशियारी से उसको समझा देते हैं धनी को कि वो जो है डांडी यात्रा पर नहीं जा सकता। गांधी जी उससे कहते हैं, पहले तो कि तुम छोटे हो, तुम नहीं चल पाओगे, तो सिर्फ़ नौजवान चल पाएँगे। फिर बिन्नी सॉरी फिर धनी जो है गांधी जी को बोलता है कि आप भी तो नौजवान नहीं हैं, आप भी चल लेंगे। फिर गांधी जी जो है सोचते हैं और फिर बोलते हैं कि हाँ तुम बिल्कुल सही कह रहे हो, मगर मैं जो है जब गांधी से यात्रा करके आऊँगा तब मैं बहुत थक जाऊँगा और बिन्नी का देखभाल, बिन्नी बकरी का नाम था, बिन्नी का देखभाल तो तुम ही करते हो, अगर तुम आओगे मतलब जब मैं वापस आऊँगा तो तुम बिल्कुल ध्यान रखना बिन्नी का, तब मुझे बहुत सारे दूध की ज़रूरत पड़ेगी ताकत के लिए। अब ये सारी बात समझ करके धनी जो है मान जाता है आश्रम में रुकने के लिए। तो ये हमारी जो पूरा चैप्टर है इसका एक्सप्लेनेशन हो गया है। Thank you.